RRB NTPC CBT one result date latest update. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। जी हां दोस्तों, आप सभी इंतजार कर रहे होंगे कि आखिरी RRB NTPC CBT one का रिजल्ट है वो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड आपका कब तक जारी करने वाला है, क्योंकि दोस्तों इस भर्ती को काफ़ी लंबा समय बीत चुका है। स्पेशली दोस्तों एग्जाम को लेकर आपका, साथ ही आंसर की को लेकर आपकी लंबा समय बीत चुका है। दिसंबर 2020 में दोस्तों एग्जाम शुरू हुआ था और दोस्तों जुलाई में एग्जाम खत्म हुआ, उसके बाद आंसर की जारी की गई और दोस्तों आंसर की के बाद भी काफ़ी लंबा समय बीत चुका है। अभ्यर्थी सीबीटी वन के रिजल्ट को लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशान है, क्योंकि दोस्तों सीबीटी वन का रिजल्ट जितना डिले होगा, साथ ही आगे का दोस्तों जो भी सीबीटी टू होने वाला है, आगे का प्रोसेस होगा, उसमें भी आपका डिले आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आखिर इसको लेकर क्या अपडेट आ रही है, क्या रिजल्ट अक्टूबर में जारी किया जाएगा या दोस्तों रिजल्ट आपका है और डिले आपको देखने को मिल सकता है, रिजल्ट आपका नवंबर दिसंबर तक जाएगा, कब तक दोस्तों आपका सीबीटी टू आपका कंडक्ट करवाया जा सकता है, इसको लेकर दोस्तों लेटेस्ट अपडेट, पूरी जानकारी, कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में देंगे। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो वीडियो के अंत तक और दोस्तों वीडियो को कंप्लीट जरूर देखेगा, साथ ही वीडियो को लाइक कर दे और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि लगातार दोस्तों रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड संबंधित साथ ही लेटेस्ट नोटिस संबंधी जानकारी हम आप तक सबसे पहले पहुंचाते हैं। वही दोस्तों कमेंट करके जरूर बताएगा कि दोस्तों RRB NTPC CBT one में आपके रो मार्क्स कितने आ रहे हैं, कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और कौन सी आरआरबी से आपने फॉर्म अप्लाई कर रखा है। और दोस्तों हर एग्जाम में करंट अफेयर की भूमिका काफ़ी अहम रहती है, इसीलिए दोस्तों हम आपके लिए पिछले एक साल का दोस्तों कंप्लीट करंट अफेयर लेके आ चुके हैं, जिसमें एक हज़ार प्लस दोस्तों वन लाइनर आपके क्वेश्चन इंक्लूड किए गए हैं। साथ दोस्तों जो हाल फिलहाल में इवेंट हुए हैं, जिसमें आपका टोक्यो ओलंपिक है, पैरा ओलंपिक है, उनको दोस्तों डिटेल से आपका बताया गया है। साथ ही एक हज़ार प्लस दोस्तों क्वेश्चन इंक्लूड किए गए हैं जो हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों इस E-book को अगर आप खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहां से जाके दोस्तों अभी खरीद सकते हैं। अब दोस्तों लगातार अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे थे कि सर एक ईमेल वायरल हो रहा है जिसमें बोला जा रहा है कि आपका रिजल्ट है वो 20 अक्टूबर से पहले जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों वो ईमेल लेके आ चुके हैं, उसके बाद में आपको कंप्लीट जानकारी हम देने वाले हैं कि आखिर रिजल्ट कितना डिले हो सकता है और दोस्तों कब तक रिजल्ट जारी होगा। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। दोस्तों when will the NTPC result be out, please reply. तो दोस्तों ऐसे रिप्लाई का आपका कोई भी आरआरबी, सबसे पहली बात है कि आपका रिप्लाई ही नहीं देता है। और दोस्तों रिप्लाई की हम बात करें तो रिप्लाई भी आपका अजीब ही दिया गया है, तो जो आपको हम दिखा देते हैं। दोस्तों रिप्लाई आप देख सकते हैं। दोस्तों पूर्णतः रिप्लाई आप देख के ही पता चल जाएगा कि आपका रिप्लाई है वो एडिट किया गया है। और दोस्तों इसमें सीधे तौर पर कहें तो ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन किसी भी आरआरबी के द्वारा नहीं दी गई है कि अक्टूबर 20 तक आपका रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा। और निश्चित डेट तो दोस्तों कभी भी कोई भी आरआरबी नहीं बताता। अगर दोस्तों डेट आपकी फिक्स हो जाती है तो दोस्तों वो आरआरबी आपकी नोटिस के माध्यम से आपका डेट बता देता है कि रिजल्ट आपका इस दिन आ जाएगा, सीबीटी टू आपका इस दिन हो जाएगा।
अब दोस्तों जानकारी देख लेते हैं कि आखिर रिजल्ट कब तक आएगा। दोस्तों रिजल्ट की हम बात करते हैं तो दोस्तों रिजल्ट आपका सी बी टी टू का जो एग्ज़ाम होने वाला है उस पर सारी चीज़ें डिपेंड करने वाली है, क्योंकि दोस्तों इस समय रिजल्ट जारी कर दिया गया तो रेलवे को अच्छे से पता है कि आपका सी बी टी टू के लिए अभ्यर्थी है लगातार ट्विटर कैंपेन करना स्टार्ट कर देंगे या ईमेल्स के माध्यम से या फ़ोन कॉल के माध्यम से दोस्तों रेलवे रिक्रूटमेंट से आपका ये मांग करेंगे कि जल्दी से जल्दी आपका सी बी टी टू की डेट जारी की जाए। और दोस्तों अच्छे से आपको ये भी पता होगा कि जो भी आपका एन टी पी सी का एग्ज़ाम है वो टी सी एस एजेंसी ही कंडक्ट करवा रही है, जो आपका एस एस सी का एग्ज़ाम भी दोस्तों कंडक्ट करवाती है। और दोस्तों एस एस सी का एग्ज़ाम शेड्यूल है अभी हाल फिलहाल में आपको पता है कि बिजी है। अभी आपका जो एस एस सी एम टी एस का एग्ज़ाम है वो हो रहा है जो आपके दो नवंबर तक होने वाला है। उसके बाद दोस्तों इसी बीच आपका थोड़ा सा स्पेस खाली रहेगा। इसके बाद दोस्तों सोलह नवंबर से आपका एस एस सी जी डी का एग्ज़ाम शुरू होने वाला है जो आपका दिसंबर एंड तक दोस्तों एग्ज़ाम होगा। तो इस दौरान कोई भी स्लॉट, एक भी स्लॉट खाली नहीं है जहां एग्ज़ाम है वो एनटीपीसी का करवाया जाए। तो पहला रीजन ये रहने वाला है। दूसरे रीजन की दोस्तों अगर बात करें तो यहाँ आपका जो रिजल्ट है वो अक्टूबर में आने की उम्मीद नेग्लिजिबल है। जी हाँ दोस्तों, अक्टूबर में आने की उम्मीद नेग्लिजिबल है। अक्टूबर के अगर रिजल्ट आ भी जाता है तो दोस्तों सी बी टी टू में आपका काफ़ी ज़्यादा आपको डिले देखने को मिलेगा। तो दोस्तों एक्सपेक्टेड हम बात करें तो यहाँ जिस हिसाब से इन्फॉर्मेशन मिल रही है तो रिजल्ट आपका है यहाँ मिड नवंबर तक है वो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड जारी कर सकता है। और दोस्तों रेलवे का एक बहाना यह है कि इस बार ऑब्जेक्शन ज़्यादा हुए हैं जिसकी वजह से रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड को आपका ज़्यादा टाइम लग रहा है। और आपको अच्छे से पता होगा दोस्तों मिनिस्ट्रियल और आइसोलेटेड कैटेगरी में बहुत कम अभ्यर्थी थे, उसके बावजूद भी दोस्तों रिजल्ट में इतनी देरी की गई कि आपका सोच भी आप नहीं सकते हैं कि इतना रिजल्ट के लिए टाइम रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने क्यों लिया। तो सीधे तौर पर हम आपको कहें तो सीधे तौर पर यह आपका रिजल्ट में अभी और डिले देखने को मिल सकता है। एक्सपेक्टेड दोस्तों डेट हम आपको बता रहे हैं कि आपका नवंबर के लास्ट तक होगा, परंतु इसमें भी आपको देरी अभी देखने को मिल सकती है। और दोस्तों अगर बात करें सी बी टी टू के एग्ज़ाम की तो दोस्तों दो हज़ार बाईस में ही एग्ज़ाम है वो रेलवे निश्चित तौर पर कंडक्ट करवाने वाला है। तो दोस्तों ये थी लेटेस्ट जानकारी। हर लेटेस्ट जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।